हे गाइस नमस्ते, केम छो? Welcome back to my YouTube channel ADP vlogs. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Kia Carnival के बारे में। तो ये Kia Carnival का थर्ड जनरेशन वाला मॉडल है। जैसे आप सब लोगों को पता ही होगा कि kia motors ने अभी इंडिया में सबसे पहले kia seltos कार लॉन्च किया हुआ है, उसमें बहुत ही अच्छा उनको रिस्पॉन्स मिल रहा है। तो अभी कंपनी ने एक और BS6 में एक और कार लॉन्च कर दी है Kia Carnival, जो कि सेवन सीटर, एट सीटर और नाइन सीटर तीनों ऑप्शन में अवेलेबल है आपको इंडियन मार्केट में। तो बहुत सारी कंट्री में ये Kia Carnival है वो डिफरेंट नाम से भी बेची जा रही है, जैसे कि किया मेडोना करके भी ये कार बेची जा रही थी, लेकिन अभी ये Kia Carnival के नाम से बेची जा रही है। तो अगर मैं इंजन की बात करूँ तो आपको Kia Carnival में 2.2 लीटर का diesel engine ही मिलने वाला है। इसमें आपको पेट्रोल मॉडल ऑफर नहीं करने वाली है कंपनी। तो इसमें आपको 2.2 लीटर का फुल्ली automatic diesel engine मिलने वाला है BS6 में। तो अगर इंजन स्पेसिफिकेशन की मैं बात करूँ तो मैक्सिमम पावर 200 PS का है और मैक्सिमम टॉर्क 440 न्यूटन मीटर का है। तो काफ़ी पावरफुल इंजन है। तो Kia Carnival में आपको एक ही टाइप का इंजन ऑफर होने वाला है, 2.2 लीटर का diesel engine ही ऑफर होने वाला है, वो भी ओनली ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में ही अवेलेबल है। आपको मैनुअल या फिर पेट्रोल में ये Kia Carnival नहीं मिलने वाली है। तो यहाँ Kia Carnival में आपको तीन मॉडल्स अवेलेबल है, Premium, Prestige और Limousine. जो, जो Limousine वाला मॉडल है वो Kia Carnival का टॉप लाइन वाला मॉडल है और जो Premium है वो उसका बेसिक वेरिएंट है। तो जो मैं आपको ये वाइट कार दिखा रहा हूँ वो किया का Prestige model है, बीच वाला मॉडल है। उसमें आपको सेवन सीटर और नाइन सीटर का दो ऑप्शन मिलेगा। तो सबसे पहले अगर मैं फ्रंट लुक की बात करूँ तो एज़ यूजुअल किया का सिग्नेचर टाइगर नोज ग्रिल इसमें देखने को मिलेगा आपको। बहुत ही अच्छा लुक दे रहा है ये कार को, बहुत ही बड़ा ग्रिल दिया हुआ है कंपनी ने इसमें। तो उसके ही ऊपर आपको बॉनेट पे किया का लोगो देखने को मिलेगा। It's look very perfect. तो अगर मैं फ्रंट लुक की बात करूँ तो काफ़ी सारा क्रोम का गार्निशिंग कंपनी ने दिया हुआ है। तो अगर हम सबसे पहले बात करते हैं हेडलैम्प्स की तो हेलोजन टाइप हेडलैम्प्स आपको देखने को मिलेंगे और हेडलैम्प के अंदर ही आपको टर्न इंडिकेशन का भी ऑप्शन मिल जाएगा। जो टर्न इंडिकेशन है वो आपको बल्ब टाइप मिलेगा। तो हेडलैम्प के नीचे ही आपको फॉग लैम्प देखने को मिलेगा। फॉग लैम्प के आसपास आपको क्रोम का थोड़ा गार्निशिंग देखने को मिलेगा। तो जो फॉग लैम्प है वो ice cube type fog lamp दिए हुए हैं और फॉग लैम्प आपको वाइट कलर के देखने को मिलेंगे। तो अभी ये जो ब्लैक कार आप देख रहे हो वो किया का बेसिक वेरिएंट है। तो आपको Kia Carnival में बहुत सारे कलर्स ऑफर नहीं होने वाले हैं, इसमें आपको तीन कलर ही ऑफर हो गए, एक ब्लैक, वाइट और एक सिल्वर। तो मैं ब्लैक और वाइट तो आपको दिखा ही रहा हूँ अल्टरनेटिव, और एक सिल्वर कलर एक और आता है। तो अगर बैक लुक की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले बात करते हैं टेल लैंप्स की। तो इसमें आपको एलईडी टेल लैंप्स मिलने वाले हैं, तो बहुत ही अच्छा लुक दे रहे हैं कार को और एकदम यूनिक स्टाइल वाले टेल लैंप है इसमें। और यहाँ पे सेंटर में आपको किया का लोगो मिलने वाला है। तो कार एकदम परफेक्ट लग रही है पीछे से तो। और यहाँ पीछे से मैं आपको पूरा कार का अंदर का व्यू दिखा रहा हूँ। तो चलिए बैक लुक की अगर बात हो ही रही है तो मैं आपको इसका बूट स्पेस भी दिखा देता हूँ। बहुत ही बड़ा बूट स्पेस है इस कार में। तो ये बूट स्पेस ओपन करने का बहुत ही सिंपल सा फंडा है। आप ओनली थ्री सेकंड के लिए गाड़ी के पीछे जहाँ से हमको ओपन करना है वहाँ ओनली थ्री सेकंड आप खड़े रहो तो बूट स्पेस अपने आप ओपन हो जाएगा। और दूसरी, आप रिमोट से भी बूट स्पेस ओपन कर सकते हो और गाड़ी के अंदर से भी बूट स्पेस ओपन कर सकते हो और यहाँ पीछे से भी आप बूट स्पेस ओपन कर सकते हो। तो बहुत ही मल्टीपल ऑप्शन से आप बूट स्पेस ओपन कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो पूरी सीट है वो आप यहाँ नीचे भी गिरा दोगे तो आपका बूट स्पेस और भी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखिए जो नीचे ये पूरा स्पेस दिया हुआ है वहीं से वहाँ पूरा दोनों सीट वहाँ अंदर चला जाएगा, तो आप बूट स्पेस और भी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। और ये सिंगल टच से पूरा बूट स्पेस अपने आप ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे जैसे बूट स्पेस में भी बहुत ही मल्टीपल ऑप्शन से आप ओपन कर सकते हो, वैसे ही ये जो स्लाइडिंग डोर है उसको भी आप बहुत ही मल्टीपल ऑप्शन से ओपन कर सकते हो। सबसे पहला ऑप्शन, जैसे ही मैंने टच किया डोर को वैसे ही पूरा ओपन हो जाएगा ये। तो आप देख सकते हो कि पूरा ऑटोमेटिक है, हमको ओनली एक बटन ही टच करने का है और पूरा ओपन हो जाएगा। और जैसे ही दोबारा आप उसको टच करोगे तो आप अपने आप ऑटोमेटिकली बंद भी हो जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छी बात है, ऑटोमेटिक स्लाइडिंग डोर है इसमें। तो अगर मैं कार के साइड प्रोफाइल की अगर बात करूँ तो बहुत ही अच्छा लुक दिया हुआ है कंपनी ने। तो ये जो डोर हैंडल्स है वो आपको इसमें क्रोम के मिलने वाले हैं, तो वो भी कार को बहुत ही Premium लुक दे रहे हैं। क्रिस्टल कट एलॉय व्हील्स मिलने वाले हैं, 18 इंच के क्रिस्टल कट एलॉय व्हील्स आपको इसमें मिलने वाले हैं, तो बहुत ही अच्छा है ये। टायर की साइज़ भी अच्छी खासी बड़ी है इंडियन रोड के हिसाब से। तो आपको ये कार बाहर से तो बहुत ही नॉर्मल ही दिखने वाली है, जो आपने टोयोटा की Innova Crysta देखी है उस उसी की तरह का पूरा डिज़ाइनिंग है। लेकिन अंदर का जो लुक है जो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ, उसका इंटीरियर बहुत ही Premium है इसमें। तो अगर सबसे पहले बात करते हैं स्टीयरिंग व्हील की, और बहुत सारे कंट्रोलिंग आप स्टीयरिंग पर से ही कर सकते हो। तो आपके राइट हैंड साइड में है जो उसमें आप म्यूज़िक सिस्टम कंट्रोल कर सकते हो, कॉल पिकअप और ड्रॉप का ऑप्शन है, और एक ऑप्शन है वॉइस कमांड का भी ऑप्शन, वहीं से आप कर सकते हो। और आपकी राइट हैंड साइड में पूरा क्रूज़ कंट्रोलिंग का ऑप्शन दिया हुआ है। तो बहुत ही सिंपल दिया हुआ है लेकिन बहुत ही परफेक्ट है लुक। तो अगर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की मैं बात करूँ तो बहुत ही अच्छा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया हुआ है। मेरे पास इसका चाबी नहीं है इसके अंदर, इसीलिए इसमें प्ले में आपको दिखा रहा है कि की is not in vehicle. तो आपके लेफ्ट हैंड साइड में है टेकोमीटर है, और उसके अंदर ही आपको इंजन टेम्परेचर का जो भी रहता है मेज़रमेंट का वो भी दिया हुआ है। और आपके राइट हैंड साइड में पूरा स्पीडोमीटर दिया हुआ है, और उसके नीचे ही आपको पेट्रोल इंडिकेशन का भी दिया हुआ है। और ये दोनों डायल के बीच में आपको एक छोटा सा डिजिटल स्क्रीन दिया हुआ है, उसमें आप बहुत ही मल्टीपल इंफॉर्मेशन देख सकते हो। तो यहाँ पे ड्राइवर साइड इंटीरियर्स और कंट्रोलिंग्स की अगर मैं बात करूँ तो आपको एक एसी वेंट देखने को मिलेगा, और उसके नीचे ही आपको पुश स्टार्ट बटन का भी ऑप्शन दिया हुआ है, वो भी देखने को मिलेगा। और यहाँ पे अगर डोर पे कंट्रोलिंग्स की अगर हम बात करें तो आपको चारों चार विंडो पावर विंडो मिलने वाली है, तो आप यहीं से ही ऑपरेट कर सकते हो। तो डोर अनलॉक और लॉक का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। इस कार में आपको इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टमेंट मिरर भी दिए हुए हैं, तो आप ओपन और क्लोज भी इलेक्ट्रॉनिक कर सकते हो और एडजस्टमेंट भी आप इलेक्ट्रॉनिक यहीं से ही कर सकते हो। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। तो अगर मैं सेंटर डैशबोर्ड की अगर मैं बात करूँ तो आपको इसमें टच स्क्रीन म्यूज़िक सिस्टम के दोनों तरफ आपको एक एक एसी वेंट देखने को मिलेगा, और म्यूज़िक सिस्टम के नीचे ही आपको automatic climate control AC panel देखने को मिलेगा। तो बहुत सारी स्विचेस वगैरह इसमें दी हुई है। तो जो भी क्वालिटी है वो बहुत ही Premium दी हुई है। जो भी प्लास्टिक, जो भी स्विच वगैरह का जो भी क्वालिटी है वो बहुत ही Premium दिया हुआ है इस कार में। तो आपको क्वालिटी में कुछ भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं लगेगा, क्योंकि आप इतने पैसे खर्च कर रहे हो तो ऑब्वियसली क्वालिटी तो हमको मिलनी ही चाहिए। तो अगर मैं म्यूज़िक सिस्टम की अगर बात करूँ तो आपको हरमन कार्डन का premium sound system eight speaker surrounding वाला म्यूज़िक सिस्टम मिलने वाला है। तो बहुत ही Premium कंपनी का इसमें म्यूज़िक सिस्टम कंपनी ने दे रखा है।
तो यहाँ पे आपको एक 12 वोल्ट का चार्जिंग पॉइंट मिलेगा और उसके बाजू में आपको एक यूएसबी पोर्ट मिलेगा। और यहाँ पे आप वायरलेस चार्जिंग का भी ऑप्शन नीचे दिया हुआ है, तो आप वो भी कर सकते हो। तो ये गाड़ी फुल्ली ऑटोमेटिक है, तो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का पूरा जो है वो भी दिया हुआ है। और आपको दो बॉटल होल्डर भी इसमें मिलेंगे। और यहाँ पे आर्मरेस्ट और आर्मरेस्ट भी ओपनेबल आर्मरेस्ट है और उसके अंदर भी आपको दो चार्जिंग के सॉकेट मिलने वाले हैं। एक फास्ट चार्जिंग का पॉइंट है और एक नॉर्मल 12 वोल्ट का चार्जिंग का पॉइंट है। तो यहाँ को ड्राइवर साइड आपको एक सनशेड जो मिल रहा है उसके अंदर ही आपको एक ग्लास भी मिल जाएगा। तो यहाँ सेंटर में भी आपको काफ़ी सारा कंट्रोलिंग मिलने वाला है। यहाँ पे दो आपको एलईडी लाइट्स भी मिलेगी और यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत सारे बटन्स दिए हुए हैं। आप सोच रहे होंगे कि इतने सारे बटन्स किस लिए है, तो मैं आपको बता दूं कि ये, ये कार में दो sunroof है। तो आगे के लिए एक sunroof अलग है और पीछे की रो के लिए भी एक sunroof दिया हुआ है। तो दोनों के एक एक बटन वो दिए हुए हैं और दूसरा एक बटन है जो हुड ओपन करने के लिए दिया हुआ है। और दूसरे जो दो बटन है आपको मैंने जैसे पहले बताया कि आप जो स्लाइडिंग डोर है हमारे उसको आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हो, तो उसका भी एक एक बटन दिया हुआ है। और जो पावर डोर का जो लिखा है उसको आप पावर डोर को ऑन ऑफ भी कर सकते हो। तो यहाँ पे को ड्राइवर साइड का अगर इंटीरियर की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको एक एसी वेंट मिलेगा और यहाँ ऊपर एक छोटा सा ग्लव बॉक्स दिया हुआ है और यहाँ नीचे भी आपको एक और ग्लव बॉक्स दिया हुआ है। तो टोटल दो ग्लव बॉक्स दिए हुए हैं इस कार में। एक ग्लव बॉक्स है जिसमें आप अपना कुछ भी सामान आपको अगर ठंडा करना है तो भी कर सकते हो और दूसरा जो ग्लव बॉक्स है वो नॉर्मल ग्लव बॉक्स है। तो जो इंटीरियर है वो पूरा ड्यूल टोन में दिया हुआ है, तो बहुत ही अच्छा अट्रैक्टिव लुक दे रहा है कार को। तो यहाँ पे डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी का सभी लेदर प्लास्टिक वगैरह जो भी यूज़ किया गया है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। और यहाँ पे नीचे भी आपको थोड़ा सामान रखने की जगह दी हुई है डोर में भी, तो काफ़ी अच्छा Premium लुक दे रहा है ये कार को। थोड़ा सॉफ्ट मटेरियल और थोड़ा हार्ड मटेरियल का मिक्सचर करके पूरा इंटीरियर बनाया हुआ है। तो यहाँ पीछे से आप एक बटन पुश करने से पूरा डोर को लॉक भी कर सकते हो और अनलॉक भी कर सकते हो। सभी चीज़ यहाँ पे ऑटोमेटिक दी हुई है कंपनी ने। और यहाँ पे पीछे की रो में आपको सनशेड कर्टेन्स मिलने वाले हैं। इनबिल्ट सनशेड कर्टेन्स यहाँ पे दिए हुए हैं कंपनी ने, तो वो भी काफ़ी अच्छी बात है। आप काफ़ी अच्छा प्रोटेक्शन धूप से मिलेगा आपको। और यहाँ पर आपको एक बोतल होल्डर और एक न्यूज़पेपर होल्डर भी दिया हुआ है।
तो यहाँ सेंटर में आपको एक फास्ट चार्जिंग का पॉट भी दिया हुआ है और जो दूसरा पॉट है वो आप लैपटॉप भी चार्ज कर सकते हो। 220 वोल्ट का चार्जिंग पॉइंट दिया हुआ है। और यहाँ पे नीचे आपका कुछ सामान रखना हो छोटा सा तो वो भी आप रख सकते हो। और यहाँ पे दो कप होल्डर भी दिए हुए हैं। अगर आप टॉप मॉडल लेते हो तो यहाँ पे आपको एयर प्योरीफायर मिलेगा। तो ये टॉप से नीचे वाला मॉडल है तो उसमें आपको कप होल्डर मिलेंगे। तो यहाँ पे मैं तीसरी और आखिरी रो में भी बैठा हुआ हूँ। तो काफ़ी बीच में काफ़ी स्पेस दी हुई है कंपनी ने, तो बहुत ही अच्छी बात है। जो बीच की सीट है उसको वीआईपी सीट्स बोलते हैं। तो काफ़ी अच्छा लुक यहाँ से आपको मिल रहा है। तो काफ़ी स्पेशियस है, आप यहाँ से वॉकिंग कर सकते हो, आगे जा सकते हो। तो बहुत ही स्पेशियस कार है यहाँ पे। और यहाँ पे पीछे आपको एक बॉटल होल्डर यहाँ पे मिल जाएगा और स्पीकर का भी ऑप्शन है। तो दो बॉटल होल्डर है और एक नॉर्मल कप होल्डर है। और यहाँ पे सन शेड कर्टेन्स भी आपको यहाँ पीछे भी आपको सन शेड प्रोटेक्शन का कर्टेन मिलने वाला है। और यहाँ पे अगर दूसरी साइड हम देखें तो आपको दो बॉटल होल्डर भी मिलेगा। और यहाँ पर भी आपको एक चार्जिंग पॉट का फैसिलिटी दिया हुआ है कंपनी ने। तो आप समझिए कि बहुत सारा चार्जिंग पॉट्स दिया हुआ है इस कंपनी इस कार में। तो आप कहीं पर भी अगर बैठे हो तो आप अपना मोबाइल वगैरह बड़ी आराम से चार्ज कर सकते हो। तो यहाँ तीसरी रो में भी आपको हेडरेस्ट मिलेंगे, एडजस्टेबल हेडरेस्ट है। और ये जो सीट है वो भी एडजस्टेबल है, वो टिल्ट भी होती है। तो काफ़ी आरामदायक सफ़र रहेगा आपका इस कार में। ये जो तीसरी रो है वो थोड़ा कंजस्टेड है, बहुत बड़े लोग मोटे लोग नहीं बैठ सकते इसमें आराम से, लेकिन काफ़ी अच्छी स्पेशियस है। और यहाँ पे मैं आपको sunroof दिखा रहा हूँ, ये पीछे की रो के लिए एक sunroof है और ये जो sunroof आप देख रहे हो एक आगे की रो के लिए है। तो दो sunroof आपको इस कार में मिलने वाले हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है, दो sunroof है इस कार में। तो चलिए अभी मैं दिखाता हूँ कि इस सीट को आप कैसे यूज़ कर सकते हो। सिंपल लीवर वाला ऑप्शन है, आप यहाँ पे लीवर खींचोगे तो ये जो सीट है वो पूरा का पूरा ओपन हो जाएगा, पूरा का पूरा ऐसे खड़ा हो जाता है सीट। आप देख सकते हो कि पूरा खड़ा हो गया सीट। तो आपको बहुत सारा स्पेस मिल जाता है यहाँ से अंदर जाने के लिए, बाहर आने के लिए। आपको दोनों बीच वाली सीट का अगर काम नहीं तो आप ऐसे खड़ा कर सकते हो सीट को, तो आपको बीच में बहुत सारी जगह मिल जाएगी। तो ऐसे करके आप अपनी बूट स्पेस भी बढ़ा सकते हो। अगर आप पीछे की सीट को अंदर जो मैंने दिखाई थी आपको उस जगह में डाल दो और ये दोनों सीट को ऐसे खड़ा कर दो तो आपको 500 से 700 लीटर से भी ज़्यादा का बूट स्पेस मिल जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और यहाँ पीछे की जो सीट्स है उसमें भी आपको दोनों साइड आर्म रेस्ट मिलने वाले हैं और सीट बेल्ट का भी ऑप्शन है। तो ये जो सीट है उसको वीआईपी सीट्स बोलते हैं।
तो यहाँ से मैं आपको कार का बाहर से पूरा वॉक अराउंड दे रहा हूँ कि बाहर से कार अंदर दिखने में कैसी लग रही है। ये हमारा बेसिक मॉडल है, इसमें आपको sunroof का ऑप्शन नहीं मिलेगा, लेकिन ये जो सीट्स वगैरह है वो वीआईपी सीट्स आपको मिलेगी बीच वाली, वो सभी चीज़ आपको सेम मिलने वाली है। आप देख सकते हो कि काफ़ी Premium लुक दे रहा है कार को। ये जो ड्यूल टोन का इंटीरियर पूरा जो भी यूज़ किया हुआ है बहुत ही अच्छा है, और लेदर मटेरियल जो भी यूज़ किया है वो भी काफ़ी Premium है। और जो भी सॉफ्ट मटेरियल और हार्ड मटेरियल जो भी प्लास्टिक का भी अगर यूज़ किया हुआ है तो वो भी बहुत ही अच्छा किया हुआ है कंपनी ने। तो अगर सेफ्टी फीचर्स की हम बात करें तो आपको इस कार में एयरबैग्स वगैरह तो मिलने ही वाली है, A B S with E B D पूरा मिलने वाला है, और सिक्स एयरबैग है इस कार में, छः एयरबैग मिलेगी आपको सभी मॉडल्स में। पैसेंजर के लिए जो पूरा साइड का कंपार्टमेंट है उसमें पूरा एयरबैग दिया हुआ है, और दो एयरबैग आगे ड्राइवर और को ड्राइवर साइड दिया हुआ है। तो पूरी कार में सेफ्टी सभी जगह इक्वली डिस्ट्रीब्यूट की गई है। और हिल स्टार्ट असिस्ट कंट्रोल भी है, आपको रिवर्स और फ्रंट पार्किंग सेंसर भी मिलने वाले हैं, और इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल भी है इसमें। तो सेफ्टी वाइज बहुत ही अच्छी कार है, मतलब कि LUXURIOUS प्लस सेफ्टी, तो इसका नाम है Kia Carnival.
Thank you for watching my video. अगर आप हमारी चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, शब्बा खैर।